राधे राधे दोस्तों, vastu tips for home channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, जो पत्नी पति के कलेश से परेशान है, जिन पति पत्नी में कलेश रहता है, उनके लिए सोम प्रदोष व्रत के दिन अगर शिवलिंग पर पति के नाम से वस्तु चढ़ा दी जाए तो पति का अचूक वशीकरण होता है। भगवान शिव पार्वती जो हैं, सौभाग्य के देने वाले भोले बाबा प्रत्येक मनोकामना को पूरा करने वाले हैं। माता पार्वती के सामने गौरी पूजा की जाती है तो माता पार्वती सौभाग्य का पति प्रेम का आशीर्वाद प्रदान करती हैं। दोस्तों, इस दिन पत्नी को चाहिए कि जो माता बहनें पति से परेशान हैं, पति का घर में नित्य प्रति कलेश रहता है, पति बात बात पर गुस्सा करता है, पति जो है परिस्थिति के चक्कर में पड़ गया है, उन सभी से छुटकारा दिलाने के लिए पति अगर आपकी अनदेखी करता है तो पति का प्रेम पाने के लिए सोम प्रदोष व्रत के दिन इस उपाय को करना है। अगर इस उपाय को सायकाल के समय किया जाता है तो बहुत ज़्यादा प्रभावशाली हो जाता है, क्योंकि सायकाल को प्रदोष काल में प्रदोष की पूजा का विशेष महत्व रहता है। वैसे तो प्रातः काल के समय भी असर दिखाएगा, क्योंकि सोम सोमवार का दिन होता है सोम प्रदोष व्रत का, पर सायकाल को अति श्रेष्ठ रहता है। उसी की जानकारी दे रही, इसमें एक बार में आपको चमत्कार दिखाई देगा। परंतु उसे जानने से पहले जो भी दोस्त माता बहनें हमारे चैनल को पहली बार देख रही हैं, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन को दबा करके ऑल पे क्लिक कर दें, जिससे हमारी वीडियो का प्रति अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। इस दिन करना यह है कि जब भगवान शिव जी के मंदिर में जाना है, आपको भगवान शिव जी के मंदिर में जाते समय एक बेल पत्र का पत्ता लेकर के जाना है। बेल पत्र जो है भगवान शिव जी को अति प्रिय है। बेल पत्र का पत्ता इस प्रकार होना चाहिए कि तीन पत्ते एक साथ जुड़े होते हैं, बीच में डंडी जुड़ी होती है तो एक पत्ता कहलाता है, क्योंकि तीनों पत्ते ब्रह्मा विष्णु महेश का स्वरूप होते हैं, बीच में डंडी जो है शक्ति का स्वरूप होती है, इसलिए तीनों पत्तों का एक पत्ता माना जाता है। ऐसा आपको एक पत्ता लेना है और स्नान काल से शुद्ध होकर के जब पूजा करने जाएं तो उस पत्ते को लेकर के जाएं, साथ में शहद और चंदन ले जाएं। भगवान शिव जी की पूजा करने के बाद उस पत्ते पर जो है आपको चंदन से ओम ह्रीम लिखना है। ओम ह्रीम, ओम ह्रीम लिख करके उसके बाद में उस पत्ते पर शहद लगाना है।
जिधर चिकनी साइड होती है, हमेशा पत्ता उस तरफ ही लिखा जाता है और उस साइड से नीचे को करके चिकनी साइड तब शिवलिंग पर चढ़ाया जाता है। तो उस पत्ते पर एक साइड में शहद लगा करके फिर अपने हाथ में लेकर के ओम महादेवाय नमः, ओम महादेवाय नमः, ओम महादेवाय नमः इस मंत्र का सात बार उच्चारण करके फिर अपने पति को वश में करने के लिए प्रार्थना करते हुए शिवलिंग पर चढ़ा देना है। इसके बाद में चार मुख का एक दीपक लेकर के आप आटे का भी बना सकती हैं या चार बत्ती किसी मिट्टी के दीपक में चारों तरफ लगा करके तिल के तेल या घी का दीपक माता पार्वती के सामने रखना है। अगर आटे का रखें तो ज़्यादा अच्छा रहता है। और माता पार्वती को, पत्नी को चाहिए कि सिंदूर भरें, मांग में सिंदूर लगा करके उस सिंदूर को फिर अपनी मांग में भर लें। केवल इस उपाय को करके आना है। इस उपाय को करने से पति का अचूक वशीकरण हो जाता है। माता पार्वती की कृपा से सौभाग्य का सुख प्राप्त होता है। दोस्तों, इस उपाय को माता बहनों को सोम प्रदोष व्रत में करना है। इसका चमत्कार आपको स्वयं देखने को मिलेगा। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री राधे।